Welcome to Vidula creation. आज का हमारा tutorial है CROCHET ROSE KEYCHAIN और ये बनाने में बहुत ही आसान है। ऐसे ही और भी roseflower के ट्यूटोरियल्स मैंने अपने चैनल पर दिए हैं, उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किए हैं, आप चाहे तो उन्हें भी आप देख सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और SUBSCRIBE कीजिए। Let's start. मैंने यहाँ पे 1.6 mm की क्रोशा हुक यूज़ की है। सबसे पहले थ्रेड को इस तरह से हम फिंगर में लपेट लेंगे, देन क्रोशा हुक इंसर्ट करते हुए यहाँ से धागा खींच लेंगे और एक स्लिप नॉट लगाएंगे। स्लिप नॉट हमारी लग गई। ये तीन chain हम बनाएंगे। तीन chain हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगा। सेम रिंग में आप डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से ये सेकेंड डबल क्रोशिया बन जाता है। ये हमारा थर्ड डबल क्रोशिया। इसी तरह हम इसी रिंग में डबल क्रोशिया बनाते चले जाएंगे और इस तरह से हम डबल क्रोशिया बनाते हुए राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड के एंड में हमारे पास टोटल 16 डबल क्रोशिया तैयार हो जाएंगे। देन स्टार्टिंग के डबल क्रोशिया में slip stitch लगाते हुए इसे क्लोज करेंगे। देन राउंड नंबर 2, तीन chain यानी कि एक double crochet, same chain space में हम और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी कि एक स्टिच में हमारे दो डबल क्रोशिया बन जाएंगे। देन अगले स्टिच में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये 1, ये 2। इस तरह से हमें हर स्टिच में दो डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल 32 डबल क्रोशिया हमारे रेडी हो जाएंगे। slip stitch से इसे क्लोज करेंगे। राउंड नंबर 3 फिर से 3 डबल क्रोशिया chain लेंगे, सेम स्टिच में और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी कि एक स्टिच में हम दो डबल क्रोशिया बनाएं। देन अगली स्टिच जो आएगी वहाँ पे हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। Then next stitch 1 double crochet, यहाँ पे दो एक बन गया और एक बनाएंगे, 2 डबल क्रोशिया हो जाएंगे। Then next stitch 1 double crochet, इस तरह से इस राउंड नंबर थ्री में दो double crochet, one double crochet, दो डबल क्रोशिया इस तरह रिपीट करना है। इस तरह से फोर्टी एट या डबल क्रोशिया हमारे बन जाएंगे। फिर से हम तीन chain बनाएंगे और सेम chain स्पेस में और एक डबल क्रोशिया, देन अगले दो स्टिच में हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन, अगली वाले एक डबल क्रोशिया फिर से बनाएंगे ये, देन उसके बाद वाली जो स्टिच है वहाँ पे दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू। अगली वाले स्टिच में हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन, अगली वाले में भी एक। इस तरह से इस राउंड में दो डबल क्रोशिया, फिर एक डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, फिर दो डबल क्रोशिया, यानी कि एक बार दो डबल क्रोशिया और दो बार एक एक डबल क्रोशिया बनाने हैं। टोटल हमारे पास sixty four double crochet ready हो जाएंगे। अब हम यहाँ पे ग्रीन कलर का थ्रेड लेंगे, फिर से उसे फिंगर में लपेट लेंगे और धागा खींच लेंगे, ये रिंग बन जाएगी। देन हम तीन chain बनाएंगे, वन टू एंड थ्री। इसी रिंग में हम डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। इस तरह से ये हमारे दो डबल क्रोशिया बन जाए। फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, थ्री। इस तरह से टोटल हमें फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। अब हम slip stitch से इसे ज्वाइन करेंगे, तीन chain बनाएंगे, देन सेम स्टिच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी कि एक स्टिच में हमारे दो डबल क्रोशिया बन जाएंगे। फिर हम one and two chains, two chains को हम slip stitch लगाएंगे। नेक्स्ट स्टिच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन chain, one two and three. Same stitch में हम ये chain को भी slip stitch से ज्वाइन करेंगे।
फिर हम slip stitch लगाएंगे। अगले वाले स्टिच में एक स्टिच छोड़ के दूसरे स्टिच में हम धागा ले आएंगे और यहाँ पे हम तीन chain, सेम स्टिच में वन डबल क्रोशिया, then दो chain, दो chain के बाद एक slip stitch लगाएंगे। नेक्स्ट स्टिच में वन डबल क्रोशिया, फिर तीन chain, तीन chain को सेम स्टिच में हम ज्वाइन करेंगे। फिर हम एक स्टिच छोड़ के नेक्स्ट स्टिच में थ्रेड को लेकर जाएंगे स्लिप not लगाते हुए। इस तरह से हमें इसे पांच बार रिपीट करना है, फाइव टाइम्स। एक्स्ट्रा जो धागा है कट कर लेते हैं, लीफ बनाएंगे। लीफ के लिए हम दस chain बना के लेंगे। टेन chain के बाद जो फर्स्ट chain का गैप है वहाँ पे हम एक slip stitch लगाएंगे इस तरह से। नेक्स्ट स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अगली स्टिच में एक half double crochet बनाएंगे। अगले तीन स्टिच में हम एक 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 डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये वन, अगली स्टिच में फिर से ये second double crochet, next stitch ये हमारा थर्ड डबल क्रोशिया, फिर से हम रिपीट करेंगे एक half double crochet next stitch में। Next stitch one single crochet, next stitch एक slip stitch. फिर से इसी मेथड को हम रिपीट करेंगे अपोजिट साइड में। Slip stitch, single crochet, फिर डबल क्रोशिया, एक half double crochet, then तीन स्टिच में तीन double crochet, half double crochet, सिंगल क्रोशिया और लास्ट में slip stitch. और इस तरह से जो एक्स्ट्रा धागा है कट कर लेते हैं। इस तरह से हमारा जो फ्लैट सर्कल है इसका उल्टा साइड हम बाहर रखेंगे, इस तरह से रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद आधे रोल को इस तरह से टर्न करना है। टर्न करने के बाद ये हमारा rose flower रेडी हो जाएगा। Then हम थ्रेड लेंगे, थ्रेड सुई में पिरो के इसे थोड़ा सा स्टिच कर लेंगे। इस तरह से हम इसे स्टिच करते जाएंगे ताकि ये फिक्स रहे। स्टिच करके इसे फिक्स कर लेते हैं। फिर हम इस तरह से देखिए ये सीधी साइड बाहर और जो अपोजिट साइड है जो उल्टी साइड अंदर रखनी है और इसे हम स्टिच करके फिक्स कर लेंगे इस तरह से। ये इस तरह से स्टिच करके फिक्स हो जाएगा। इस तरह से ये रेडी हो चुका है। देखिए अब हम चेन्स बनाएंगे, वन टू थ्री, इस तरह से ट्वेंटी टू चेन्स बना के लेने हैं। ट्वेंटी टू चेन बनने के बाद हम जो दूसरा फ्लावर है उसको भी अटैच कर लेते हैं। इस तरह से आप नॉट लगा सकते हैं या आप स्टिच लगा के भी इसे जॉइन कर सकते हैं। तो इस तरह से दो फ्लावर मैंने जॉइन कर लिए हैं। अब हम इसे लीफ अटैच कर लेंगे। इसके लिए दो लीफ लेंगे और दोनों लीफ को देखिए इस तरह से थ्रेड से अटैच कर लेंगे। और अटैच करने के बाद हम जो चेन बनाई है वहाँ पे जॉइन करेंगे। इस तरह से मिडल में पकड़ेंगे और इसे स्टिच लगाते हुए इसे अटैच करेंगे। यहाँ से इस तरह से दो chain बनाएंगे, वन एंड टू। chain बनने के बाद हम जो keychain रिंग है उसे अटैच कर लेंगे थ्रेड से। फिर से दो chain बनाएंगे और जो लीफ है वहाँ पे हम इसे अटैच करेंगे। देखिए ये कितने प्यारे लग रहे हैं। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए। Thank you for watching.